हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का अपना चैनल Computer With Dhaneshwar में। तो पिछले वीडियो में हम लोग डेस्कटॉप के बारे में समझे थे कि जो नया विद्यार्थी है वो डेस्कटॉप में कैसे अपना कमांड को क्रिएट कर सकता है। जैसे मान लीजिए उसमें अलग-अलग प्रकार से ऑप्शन है, आइकन को कैसे छोटा बड़ा और है ना मीडियम कैसे करते हैं, कौन सा टास्क बार होता है, टास्क बार को कैसे छुपाते हैं, बैकग्राउंड को कैसे चेंज करते हैं, तो तमाम सारे वहाँ पे ऑप्शन दिखाई देते हैं और हम सभी को क्या किए एक एक करके बता दिए। और आज हम लोग बहुत मज़ेदार चैप्टर पढ़ने वाले हैं, M S paint. M S paint इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जब आप कोई भी सरकारी दस्तावेज या सरकारी फॉर्म को फिलअप करने जाते हैं तो वहाँ बताता है कि 300 से साढ़े चार सौ के बी के बीच में आपका फोटो रहना चाहिए, 200 से 250 के बीच में आपका सिग्नेचर रहना चाहिए। तो हम लोग क्या करते हैं, कोई साइबर कैफे में जा करके उसका क्वालिटी को डाउन करते हैं, है ना। तो वही आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले MS PAINT को कैसे स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले आप सर्च बॉक्स में जा करके पेंट को सर्च कर सकते हैं। क्या लिखेंगे इसमें, पेंट लिखेंगे, P A I N T, paint लिखेंगे। तो देखिए ये मेरा ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है। या तो दूसरा तरीका और काफी यूजफुल है, विंडो बटन के साथ आर प्रेस करना है और यहाँ पे लिख देना है M S paint, P A I N T, और इंटर मार देना है। कुछ इस प्रकार के आपको इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। अब देखिए ये विंडो 7 से काफी चेंज है क्योंकि ये विंडो 11 है, तो आप लोग को घबराने का जरूरत नहीं है। आप विंडो 7 चला रहे हैं तो सेम ऑप्शन है, विंडो 11 चला रहे हैं तो सेम ऑप्शन है, थोड़ा-थोड़ा लिखावट में थोड़ा अंतर है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हेड ऊपर में आता है जिसे टॉप बार बोलते हैं, टॉप मोस्ट, उसमें अनटाइटल्ड लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ? अनटाइटल्ड, मतलब कि जब आप इसमें पूरा काम करके रखिएगा, जैसे ये है वर्क एरिया, क्या है ये वर्क एरिया है, तो इसमें कार्य आप कर लिए, ठीक है। कार्य करने के बाद क्या होगा, जब आप इस फाइल को सेव कीजिएगा तो आपको किसी नाम से ना सेव करना ही होगा। मान लीजिए आप सोनू या मोनू किसी नाम से सेव करते हैं तो वो यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। और सबसे राइट साइड में टॉप में है क्लोज बटन, मैक्सिमाइज बटन और मिनिमाइज बटन। देखिएगा क्लोज बटन पे क्लिक कीजिएगा तो ये डायरेक्ट क्लोज हो जाएगा, मतलब बंद हो जाएगा और आप डेस्कटॉप पे चले जाइएगा। मैक्सिमाइज कीजिएगा तो ये छोटा-छोटा टुकड़ा में दिखाई देगा। ये विंडो 11 है इसलिए देखिए इसमें थोड़ा सा चेंजिंग है। विंडो 7 में एक ही दिखाई देगा आपको, ठीक है। और मिनिमाइज मतलब डायरेक्ट इस पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे टास्क बार पे आपको दिखेगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आइएगा तो देखिए यहाँ पे ब्लिंकिंग कर रहेगा। जैसे हम अपना कर्सर को इधर उधर नचाएँगे तो यहाँ पे क्या है कि दिखाई देगा कि आपका कौन सा डिग्री में कितना जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा सोलह चौसठ गुने तीन सौ तैतालीस जो पिक्सल लिखा हुआ है, ये हम जो पेज का साइज बढ़ाएँ वो है, ठीक है। और इधर देखिए ये क्या है, मैग्नीफायर भी बोल सकते हैं, या तो जूम आउट और जूम इन कर सकते हैं ना। और ये है मेरा वर्क एरिया। तो अब हम अपना काम को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे टूल्स बार। क्या देखेंगे, टूल्स। तो सबसे पहले टूल्स में क्या है, पेंसिल। पेंसिल हम लोग बचपन में बहुत यूज किए हैं, जैसे कुछ लिखते थे बचपन में, जैसे लिखिए, जैसे आपका कमांड आपका माउस पर होगा उस तरह को आप क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए तो ये क्या है, पेंसिल का यूज करके हम किसी भी ड्रॉ को क्रिएट कर सकते हैं या तो कुछ लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट मेरा फिल है। क्या है, फिल। लेकिन आप विंडो सेवन में जाइएगा तो फिल विथ कलर होगा। क्या होगा, फिल विथ कलर, और उसमें बाल्टी नुमा छापा हुआ दिखाई देगा आपको। लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज है क्योंकि वर्जन दूसरा है। वर्जन क्या है, विंडो इलेवन है, ठीक है। और उसके बाद क्या है, ये हम बताते हैं, जब इसका शेप्स का यूज करेंगे तब इसको हम बताएँगे, ठीक है। उसके बाद है क्या, टेक्स्ट। टेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा और ड्रॉ कीजिएगा इस तरह। माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके रखना है और माउस को ड्रैग कर देना है। उसके बाद हमको यहाँ पे लिखना है। जैसे हैं हम टेक्स्ट पे क्लिक किए तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा एक छोटा सा और, जैसे ये है फॉन्ट नेम। क्या है फॉन्ट नेम, ये क्या है फॉन्ट का साइज, बोल्ड है, इटैलिक है, अंडरलाइन है, क्या है उसके बाद स्ट्राइक थ्रू है, उसके बाद है left element, centre element, right element, ठीक है। ये हम इसमें कुछ लिखते हैं, जैसे मान लीजिए हम अपना ही चैनल का नाम लिखते हैं, Computer With Dhaneshwar, ये हो गया। मान लीजिए इसको हमको लेफ्ट में करना है तो इसको हमको सिलेक्ट करना होगा। क्या करना होगा, सिलेक्ट करना होगा। क्या करना होगा, सिलेक्ट करना होगा। सॉरी, बाहर ये क्लिक हो गया, क्लिक बाहर नहीं होने देना है, इसी में क्या करना है, लिखना है। बाहर क्लिक होगा तो फिर से आपको लिखना पड़ेगा, तो फिर से लिख लेते हैं।
ये हो गया। अब इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, सिलेक्ट कर लिए, ठीक है। सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए से सिलेक्ट कर लिए। उसके बाद यदि हमको लेफ्ट में चाहिए तो लेफ्ट एलिमेंट पे क्लिक कीजिए, सेंटर पे चाहिए तो सेंटर में एलिमेंट पे क्लिक कीजिए, है ना, और राइट में चाहिए तो राइट एलिमेंट पे क्लिक कर देना है। समझ में आया कि नहीं? उसके पहले आप इसका जो क्या है, इसका फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, जो आपको पसंद लगे, है ना। ऐसा नहीं कि सर जो बताएं वही होगा, नहीं, आप यूज करके देखिएगा, जो आपको अच्छा लगे, जो पसंद लगे, आप उसका यूज कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, बोल्ड। सेलेक्ट किए हुए रहने दीजिएगा। उसके बाद कंट्रोल बी से भी बोल्ड कर सकते हैं, या तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये बोल्ड हो जाएगा, है ना। उसके बाद इटैलिक करना है तो इटैलिक कीजिए, अंडरलाइन करना है तो अंडरलाइन कीजिए, है ना। तो आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। समझ में आया कि नहीं? उसके बाद मेरा नेक्स्ट क्या है, इरेजर। इरेजर का भी यूज आप बचपन में बहुत किए, देखिएगा इरेजर लिखा हुआ है ना, इस पे क्लिक कीजिएगा। इरेज का मतलब क्या चाहिए होता है, मिटाना। तो देखिए अभी जो इरेजर का साइज है वो काफी छोटा है और हमको मिटाने में काफी परेशानी हो रहा है। तो क्या करेंगे, इसका साइज को कैसे बढ़ाएंगे, कैसे इसका इंक्रीज करेंगे साइज, तो आपका कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ प्लस बटन को प्रेस करना है। जैसे प्रेस प्रेस कीजिएगा, कंट्रोल के साथ प्लस जैसे प्रेस कीजिएगा ये बड़ा होते चला जाएगा और आप इसको आसानी से क्या कर सकते हैं, मिटा सकते हैं। तो इरेजर का भी यूज समझ में आ गया। उसके बाद क्या है, कलर पिकर। कलर पिकर का हिंदी में समझिए आप, किसी भी फोटो का कलर जो आपका यहाँ पे कलर नहीं दिखाई दे रहा है, उस कलर को पिक करके हम यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसका यूज यही होता है। तो हम जब एक फोटो को लेंगे, चाहे एक शेप को लेंगे, तो इसको करके बता देंगे। अभी ये वाला और ये दोनों ऑप्शन छोड़ दिए, ठीक है। नेक्स्ट मेरा क्या है, मैग्नीफायर। मैग्नीफायर का यूज होता है कि जैसे मान लीजिए आपका बहुत सारा स्टूडेंट है जो बहुत पीछे तक बैठा हुआ है और उसको दिखाई नहीं पड़ रहा है, तो हम जूम करके दिखाएंगे किसी भी वर्ड के, है ना, कि सर हमको ये वर्ड दिखाई नहीं दे रहा है तो हमको दिखेगा कैसे। तो ठीक है, वो ऑप्शन है मैग्नीफायर। मैग्नीफायर पे जाइएगा तो कुछ इस प्रकार का बॉक्स दिखाई देगा, जहां पे वर्ड को बड़ा करना है तो लेफ्ट बटन प्रेस कर दीजिएगा अपना माउस के, देखिएगा ये बड़ा होते चला जा रहा है, देखिए हो रहा है कि नहीं। तो आप पीछे तक भी आपको क्या हो जाएगा, दिखाई दे देगा। अब ये बड़ा हो गया, इसको छोटा कैसे करेंगे, तो देखिएगा नीचे में यहाँ पे सबसे नीचे राइट साइड में 500 इसका परसेंटेज बढ़ गया, तो इसको 100% लाना है।
तो देखिए अब ये फिर अपना जगह पे आ गया। तो इसका भी यूज़ आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है क्या, ब्रशेस। बहुत सारा ब्रशेस है, इसका अलग-अलग ब्रश का यूज़ है। देखिएगा हम छोटा-छोटा इसका यूज़ बता देते हैं। जैसे मान लीजिए इसका यूज़ करना है, बहुत सारा जो आपको पसंद लगे उसका यूज़ आप कर सकते हैं। देखिएगा सबका क्वालिटी और लिखावट अलग-अलग है ना, तो आप इसको एक एक बार इसका प्रयास करके यूज़ कर सकते हैं। आपको जो अच्छा लगे, आप जिस ड्राइंग के लिए जो आपको अच्छा लगे उसका यूज़ कर सकते हैं, है ना। देखिए तो ब्रशेस में बहुत सारा नौ प्रकार का ब्रश है। क्या है? नौ प्रकार का मेरा ब्रश है। तो आप जिसका यूज़ समझ में आए, जो आपको समझ में आए कि हमको यही वाला यूज़ करना है, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट चलते हैं शेप्स पर। क्या है? शेप्स पर। तो शेप्स पे हम लोग सबसे पहले अपना कमांड बनाते हैं। सबसे पहले है लाइन। लाइन से हम लोग क्या कर सकते हैं, एक सीधा लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? सीधा लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए उसके बाद क्या है मेरा कर्व। कर्व लाइन का यूज़ हम कब करते हैं? जब मान लीजिए आप कोई झंडा बनाते हैं, इंडियन का फ्लैग बनाते हैं, इंडियन कलर का, तो हम लोग जैसे क्या करते हैं, यहाँ पे क्लिक करके देखिए एक खींच दिए, हाँ, इसको तिरछा करना है। जैसे लगे कि ये झंडा है वो क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है, मतलब कि उड़ रहा है इस तरह। और देखिए यहाँ भी क्लिक कीजिए, हो गया। अब इसको क्या करना है कि आप इसको कॉपी कर लीजिए, कंट्रोल के साथ क्या करना है, कॉपी कीजिए, कंट्रोल सी और कंट्रोल we से क्या करना है, पेस्ट करना है। या तो आप इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। अब मान लीजिए कि एक और इसी तरह देना है, तो आप यहाँ से भी ला सकते हैं, फिर यहाँ पे जाइए और एक और लाइन ड्रॉ कीजिए, ठीक है। और यहाँ से आप फिर से इसको तिरछा कर सकते हैं, फिर जाइए और फिर से तिरछा कीजिए, है ना। तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, एक झंडा का डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन कब, जब आप अपना माउस पे कमांड करके रखिएगा तब, है ना। तो इस तरह आप, आप एक झंडा का मानचित्र मतलब चित्र बना दिए हैं ना। क्या किए, एक झंडा का रूप दे दिए हैं। आप यहाँ से भी इसको तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह कर्व लाइन से हम लोग एक झंडा या कुछ भी कर्व दिखा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट मेरा क्या है, जो यूज़ लेना है, जो यूज़ करना है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए, मान लीजिए इसमें हमको कलर फिल करना है, तो जो आपका कलर वन में दिखाई देगा वो आपका आउटलाइन दिखाई देगा आउटलाइन में, और जो कलर टू है वो मेरा क्या है, बैकग्राउंड है जिसपे हम लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। अभी मान लीजिए इसमें कोई कलर भरना है, तो आप कलर भरने के लिए कोई सा भी कलर जो आपको पसंद है, तो सबसे पहले फिल में जाना है, यहाँ पे टूल्स में, फिल वाला टूल्स में, और जो आपको कलर पसंद लगे उस पर ले लीजिएगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो वो कलर यहाँ पे आ जाएगा वन में, और इसमें डायरेक्ट फिल कर सकते हैं। तो फिल विथ कलर या फिल का यूज समझ में आ गया आपको। मान लीजिए यहाँ भी फिल करना है, चाहे कहीं भी, ऐसा नहीं जहाँ फिल करना है आप वहाँ फिल कर सकते हैं, है ना। यहाँ पे दूसरा कलर फिल करना चाहते हैं तो दूसरा फिल कीजिए, जो आपका इच्छा है। ऐसा नहीं है कि जो है वही, जो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, है ना। तो आप यहाँ क्या कर सकते हैं, फिल से क्या कर सकते हैं कि कलर को फिल कर सकते हैं। यहाँ तक समझ में आ गया। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो देखिएगा कि यहाँ पे और सारा क्या दिखाई दे रहा है कि नो आउटलाइन। अगर नो आउटलाइन पे क्लिक कीजिएगा तो आप कोई भी यहाँ पे चित्र लीजिएगा तो नो आउटलाइन दिखाएगा। दे, देखिए अभी मान लीजिए हम एक शेप लिए, देखिए ये छप गया, लेकिन यहाँ देखिए रेक्टेंगल सा दिख रहा है, लेकिन वो छप गया है, लेकिन हम यहाँ से क्या किए हैं, हाइड कर दिए हैं, नो आउटलाइन कर दिए हैं। अगर आउटलाइन करेंगे सॉलिड आउटलाइन, तो जो यहाँ पे कलर फिल रहेगा चूज करके रखेंगे आप, वही कलर यहाँ पे फिल होगा। और अब जैसे रखिएगा वैसे यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए तो आपका कोई मित्र होगा जो आपको क्या करेगा, डराएगा या तो सताएगा, बोलेगा कि देखिए तो हम एक छाप रहे हैं वो दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन वो छप रहा है, तो आपको सीधे चला जाना है कहाँ पे, आउटलाइन में, और इस पे क्लिक करके जो आपको पसंद लगे आप यहाँ से क्लिक कर दीजिएगा। समझ में आया। उसी तरह यहाँ पे फिल में भी है, क्या है, फिल में भी, इस पे क्लिक कीजिएगा, नो फिल कीजिएगा, है ना। तो इस पे कोई भी कलर आप फिल कर रहे हैं तो दिखाई नहीं देगा, देखिएगा, है ना। क्या होगा कि यहाँ से जो आप कलर लीजिएगा, अगर नो फिल पर कीजिएगा तो वो नो फिल हो जाएगा, और अगर आप यहाँ पे जो कलर फिल करना चाहते हैं वो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया कि नहीं। उसके बाद क्या है कि मान लीजिए आप इसको लिए, साइज को इंक्रीज करना है, यहाँ पे रख लेते हैं। काफी सारा हो गया, सभी को सेलेक्ट कर लेते हैं और डिलीट कर लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम एक ले लेते हैं इसको, इसका साइज, इसका मोटापा को बढ़ाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे साइज में जाइए, साइज में जाने के बाद आप जितना साइज चाहते हैं बढ़ा सकते हैं। लास्ट इतना ही बढ़ेगा, कितना, फाइव पिक्सल या एट पिक्सल। इससे और ज़्यादा आप बढ़ाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ प्लस बटन प्रेस करना है, देखिए बढ़ता चला जाएगा। कंट्रोल के साथ प्लस, जिस तरह आप इरेजर का यूज कर रहे थे कंट्रोल के साथ प्लस, इसको घटाना है तो कंट्रोल के साथ माइनस कीजिए। यहाँ तक समझ में आ गया कि नहीं? यस सर। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट, कहाँ पे, नेक्स्ट में, ठीक है। इमेज में हम लोग चलते हैं, इमेज में, ठीक है। तो इमेज में बहुत सारा ऑप्शन है, क्या है, सिलेक्ट है, क्रॉप है, रोटेट है, रिसाइज है और क्या है, फ्लिप हॉरिजॉन्टल, फ्लिप वर्टिकल जो होता है ना वो है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से कुछ फिगर को क्या कर लेते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले रोटेट, रोटेट इसको मान लीजिए हमको 190 डिग्री 180 डिग्री में चाहिए तो हमको कहाँ जाना पड़ेगा, इमेज में। इमेज में जाने के बाद आप रोटेट, जिस तरह आपका रिक्वायरमेंट होगा उस तरह आप इसको रोटेट कर सकते हैं। या तो उसके नीचे देखिए फ्लिप हॉरिजॉन्टल, फ्लिप वर्टिकल है ना, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। लेकिन हॉरिजॉन्टल मतलब ऊपर और नीचे, खड़ा खड़ी और परछाई टाइप से दो ही ऑप्शन में ये खुलेगा। और ये जो है रोटेशन वो आपका चार तीन प्रकार का दिखाई देगा, है ना। तो ये दोनों ऑप्शन क्लियर हो गया। उसके बाद है रिसाइज और क्रॉप। रिसाइज के अभी बताते हैं, पहले क्रॉप बता लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमको इतना ही चाहिए, नीचे वाला पोर्शन नहीं चाहिए, ऊपर वाला चाहिए, तो हम लोग को सिलेक्ट में जाना होगा। सिलेक्ट पे क्लिक करेंगे और इस तरह देखिए सिलेक्ट कर लिए। अब इसको पकड़ करके जैसे ही आप सिलेक्ट कर दीजिएगा तो कुछ इस प्रकार का प्लस के साइज का दिखेगा। अब इसको माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करना है और घसका करके ड्रैग करके इधर ले आना। देखिए यहाँ से कट के यहाँ आ गया, आया कि नहीं। और जैसे ही आप क्रॉप पे क्लिक कीजिएगा तो ये सब हट जाएगा, ये भी हट जाएगा, ये भी हट जाएगा, सिर्फ जो मेरा सेलेक्ट किया हुआ रहेगा आइटम वही बचेगा। देखिएगा बचा कि नहीं, जो सिर्फ सेलेक्ट किए थे वही बचा। तो क्रॉप का यूज समझ में आ गया कि जिस आइटम को या जिस इमेज को सिलेक्ट करेंगे सिर्फ वही रहेगा क्रॉप में। जैसे मान लीजिए हमको इतना चाहिए इसका हाफ, तो हम फिर से चले जाएंगे सिलेक्ट में। सिलेक्ट में जाने के बाद इतना कट दिए और क्रॉप पे क्लिक कर दिए। देखिए अभी वही पोर्शन बचा, बाकी सब हट गया। तो क्रॉप का यूज समझ में आ गया। उसके बाद क्रॉप में बहुत सारा ऑप्शन है, नहीं सॉरी सिलेक्ट में चार और ऑप्शन है। देखिए रेक्टेंगल है, उसके बाद फ्री फ्रॉम है, सिलेक्ट ऑल है, ट्रांसपेरेंस है और डिलीट है। इस सब के यूज करने के लिए, ये पांच का यूज करने के लिए हमको और फिगर चाहिए। जैसे मान लीजिए हमको ये चाहिए और है ना। छोटा छोटा और ले लेते हैं ताकि आपको अच्छा से समझ में आए। अब मान लीजिए कोई कलर फिल कर लेते हैं, देखिएगा बीच में स्किप करके नहीं जाइएगा, आपको समझ में आ रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों को शेयर कर देंगे, ठीक है। सबसे पहले हम सिलेक्ट में जाएंगे। रेक्टेंगल सिलेक्ट का मतलब होता है कि आप खुला खुली रास्ता में, जैसे मान लीजिए एक रास्ता है, सिंगल रास्ता, उसमें कोई गाड़ी नहीं है, तो आप क्या कर रहे हैं, पूरा स्पीड बढ़ा रहे हैं। जिस तरह अब ये देखिए ये साइड में है, अब इसको सिलेक्ट करने के लिए हमको क्या करना होगा, इस तरह क्लिक कर सकते हैं, तो ये क्या हो गया, पूरा मेरा सिलेक्ट हो जाता है। लेकिन अगर भीड़ भाड़ इलाका से हमको निकलना है तो हमको कोई तरीका का यूज करना होगा। जैसे मान लीजिए हमको ये सिलेक्ट करना है, तो मान लीजिए यहाँ से सिलेक्ट कर रहे हैं, तो देखिएगा कि मेरा जो ऊपर वाला हेक्सागोनल है और ये नीचे वाला वो भी कट जा रहा है। देखिए साइड किए तो ये भी कट जा रहा है, है ना। तो उसका यूज करते हैं हम लोग क्या, free from selection. Free from मतलब कि आपका हाथ का स्टाइल से किस तरह आप माउस को चलाते हैं और यहाँ से निकालते हैं। जैसे देखिए अब यहाँ से किए तो देखिए अभी नहीं कटा। तो फ्री फ्रॉम सिलेक्शन के हो गया यूज कि आप अपने माउस से किस तरह आपका माउस पे कमांड है और आप इसे कैसे निकाल सकते हैं। समझ में आया कि नहीं, दो यूज। उसके बाद तीसरा है सिलेक्ट ऑल। सभी फिगर को सिलेक्ट करने के लिए या तो यहाँ पे जाइए सिलेक्ट में, सिलेक्ट में जाने के बाद सिलेक्ट ऑल कीजिएगा। जैसे ही देखिए आपको छोटा छोटा देखिएगा स्क्वायर टाइप से दिख रहा होगा, डॉटेड डॉटेड लाइन दिख रहा है कि नहीं, देखिए यहाँ पे। और इसे डिलीट करने के लिए फिर यहाँ डिलीट पर जाएंगे तो वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा, ठीक है। जैसे देखिए मान लीजिए सभी फिगर को हमको क्या करना है, डिलीट करना है, तो सिलेक्ट में जाएंगे, सिलेक्ट ऑल में जाएंगे, या तो आप अपना माउस से कंट्रोल सॉरी आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ये से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और डिलीट करना है तो सीधे यहाँ पे चले जाएंगे सिलेक्ट ऑप्शन के नीचे और डिलीट कर सकते हैं। समझ में आया कि नहीं? यस सर। अब उसके बाद क्या है, रिसाइज। रिसाइज का यूज अभी हम बताएं कि या तो इससे आप क्या कर सकते हैं, उसका क्वालिटी लो कर सकते हैं, या तो कलर मिक्स कर सकते हैं। जैसे देखिए ये हम पेज को छोटा कर लिए, छोटा कर लिए। अब मान लीजिए हमको चार पांच कलर मिला करके, फोर फाइव कलर मिला करके एक कलर में मिक्स करना है, तो हम एक लाइन ले लेते हैं, लाइन ले लिए, ठीक है। अब यहाँ से हम लाइन को छोड़ना नहीं, आर पार करके देख देना है ना, ताकि कोई कलर बाहर ना जाए। मान लीजिए इसमें हम रेड कलर फिल कर दिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा लाइन लेते हैं, क्या करते हैं, दूसरा लाइन लिए, लेने के बाद इसको भी क्या किए, फुल कर लिए और इसमें भी हम कलर डाल दिए।
उसके बाद दूसरा कलर और ले लेते हैं, जो आपका इच्छा है आप वो कलर ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए हो गया। उसके बाद एक और कलर फिल कर देते हैं जो ये। उसके बाद हम लोग को कहाँ जाना है, रिसाइज पे। रिसाइज पे जाने के बाद पिक्सल पे क्लिक करना है। पिक्सल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा रहा है, उसको क्या करना है, हटा देना है। हटा दिए। उसके बाद दोनों में से किसी एक में चेंजिंग कीजिए। अभी यहाँ पे क्या दिख रहा है, 724। क्या दिख रहा है, 724। इसको हटा देना और ये याद करके रखना है 724। अब इसे हटा करके एक लिख देना है, वन लिख देना है और ओके कर देना है। देखिए जैसे हम क्लिक किए तो यहाँ पे एक लाइन दिख रहा होगा आपको, वो कलर मिक्स हुआ वो दिख रहा है। फिर से हम लोग को जाना है रिसाइज पे, फिर पिक्सल पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्या लिखना है, जो हम पहले लिखे थे क्या, 724, और यहाँ पे ओके कर देना। जैसे ओके कीजिएगा इसका कलर देखिए क्या हो गया, मिक्स हो गया। तो इसका यूज, रिसाइज का यूज यही होता है, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? यस सर। उसके बाद हम लोग यहाँ तक देख लिए। उसके बाद है कट, कॉपी और पेस्ट। क्या है, कट, कॉपी और पेस्ट, ठीक है। क्या है मेरा, कट, कॉपी और पेस्ट। ये बहुत यूज है इसका। देखिएगा, मान लीजिए हम ये फिगर बनाए हैं, ठीक है, और सारा बना लेते हैं जो आपको इच्छा लगे, है ना। अब जाइएगा, सबसे पहले किसी भी आइटम को या किसी भी इमेज को कॉपी करने के लिए, पेस्ट करने के लिए, क्रॉप करने के लिए सबसे पहले आपको दिमाग में होना चाहिए कि हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। तो देखिए सिलेक्ट टूल पे जाना है और मान लीजिए इसको सिलेक्ट कर देना है। अब मान लीजिए इसका डुप्लीकेट चाहिए, मतलब क्या बोलते हैं, कॉपी। तो देखिए यहाँ पे क्लिप बोर्ड में जाना है और क्या लिखा हुआ है, कॉपी। ये छापा हुआ है और यहाँ पे लिख भी रहा है कॉपी। इस पे जैसे ही प्रेस कीजिएगा तो ये हटेगा नहीं, बल्कि ये कॉपी हो जाएगा। और जैसे ही उस पर क्लिक किए, ये ऑप्शन देखिए ऑटोमेटिक क्या हो गया, लाइट में आ गया। और इसको पेस्ट करने के लिए इस पे क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पेस्ट हो जाएगा। देखिए फिर से पेस्ट करना है तो इस पे चले जाइएगा, फिर पेस्ट हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं, कॉपी और पेस्ट का यूज। कॉपी कीजिएगा तो वो आइटम दिखेगा। देखिए मान लीजिए हमको इतना ही कॉपी करना है तो यहाँ पे कॉपी किए तो ये हटा नहीं है, देखिए ये सेलेक्ट किया हुआ है और वो कॉपी हो गया है। और इस पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए ये पेस्ट हो गया।
समझ में आया कि नहीं? और कट का यूज़ कीजिएगा तो क्या होगा कि वो आइटम कट जाएगा, वो दिखेगा नहीं, लेकिन जब आप पेस्ट कीजिएगा तो वही वाला दिखेगा। जैसे देखिए सेलेक्ट पे जाना है और सिलेक्ट कर लेना है, सिलेक्ट किए, उसके बाद जाना है कट पे। जैसे जो आपको क्या दिख रहा है, कैंची नुमा दिख रहा है ना, वो कट है, और देखिए लिख भी रहा है कट। अब इस पे क्लिक कीजिएगा, देखिए वो आइटम हट गया कि नहीं, और जैसे ही पेस्ट पे क्लिक कीजिएगा वो फिर से पेस्ट हो जाएगा। तो कट का यूज समझ में आ गया, फिर से करके देख। जैसे देखिए मान लीजिए इस आइटम को हमको कट करना है और इसको कॉपी मतलब क्या करना है, पेस्ट करना है। तो जैसे इस पे क्लिक किए और कट पे जैसे प्रेस करेंगे तो ये हट जाएगा, और पेस्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक वो फिर से आ जाएगा। तो कट और कॉपी और पेस्ट का यूज समझ में आ गया होगा आपको। उसके बाद जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है व्यू के बाद, ये है सेव का। क्या है? सेव। जैसे किसी भी वर्क एरिया में जो काम किया उसे सेव करने के लिए इस पे क्लिक कीजिएगा तो आपका एक लोकेशन खुल के आ जाएगा, आप किसमें आप सेव करना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद एक क्या है, अंडू। अंडू मतलब एक स्टेप पीछे जाना, और ये है रिडो, एक स्टेप आगे आना। जैसे अंडू करेंगे तो जो अब पिछला हटाए थे या छुपाए थे वो आ जाएगा, और रिडो करेंगे तो जो अभी किए थे वही वाला वापस रिपीट हो जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया कि नहीं? उसके बाद क्या है, व्यू। व्यू देखेंगे, व्यू में जो फर्स्ट है वो सौ परसेंट है। सौ परसेंट कहने का मतलब जो मेरा डेस्कटॉप का साइज है वो पूरा पूरी जितना है वो यहाँ पे दिखाता है। जो मेरा पेज का साइज, एक्चुअल पेज का साइज होता है वो दिखाता है। उसके बाद नीचे देखिएगा रूलर है। रूलर किसे बोलते हैं? जो ये दिख रहा है आपको स्केल, उसे रूलर बोलते हैं। तो ये बहुत सारा जैसे एग्जाम होता है जो जेएसएससी का, उसमें पूछा जाता है कि जो MSPaint में रूलर होता है वो कहाँ पे दिखाई देता है, टॉप में या लेफ्ट में या बॉटम में, तो कहाँ दिखाई देता है? वो टॉप और लेफ्ट दोनों में दिखाई देता है ना। तो अगर इस पे अनचेक कर देंगे तो हट जाएगा। देखिए तो आप रूलर को लाना चाहते हैं तो व्यू में जाएँगे, व्यू में जाने के बाद रूलर पे क्लिक कर दीजिएगा, ऑटोमेटिक वो आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या है मेरा, ग्रिड लाइन। ग्रिड लाइन क्या होता है? एक ग्राफ होता है। जैसे हम लोग बचपन में ग्राफ बना लेते हैं, देखिए इस तरह ग्राफ रहता है, तो हम उसमें क्या करते हैं, इजली तरीके से हम उसका यूज करके ग्राफ को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। और नहीं चाहिए तो चेक मार्क्स को हटा देना है। उसके बाद नेक्स्ट मेरा क्या, स्टेटस बार। स्टेटस बार कौन होता है? देखिए यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है आपको, ये मेरा स्टेटस बार है जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसको हटाना है तो देखिए जैसे स्टेटस बार पे क्लिक कीजिएगा, अनचेक हो जाएगा, ऑटोमेटिक वो हट जाएगा। और फिर से लाना है तो स्टेटस बार पे क्लिक कर देंगे।
ठीक है। उसके बाद क्या है मेरा फुल स्क्रीन। फुल स्क्रीन पे क्लिक कीजिएगा तो क्या होगा, जितना मेरा पेज का जो है पेज पेज ये तो डेस्कटॉप तो बहुत बड़ा है, लेकिन जो आपका पेज है एक्चुअल वही दिखाई देगा। जैसे देखिए इतना कट गया तो ये मेरा इतना ही पेज था और ये बाकी खाली था, ठीक है। तो आप यहाँ से भी इसका यूज देख सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट मेरा क्या है, फाइल। फाइल में बहुत सारा है, न्यू। न्यू का यूज होता है कि एक नया पेज को लाना, जैसे कंट्रोल एन कीजिएगा तो एक नया पेज आ जाएगा, उसमें कोई भी बनावट नहीं रहेगा, एक पूरा फ्रेश पेज, ठीक है। अगर उसको लाना चाहते हैं तो न्यू पे क्लिक कीजिएगा, नया पेज आ जाएगा। उसके बाद क्या है, ओपन। जब आप एमएस पेंट में कुछ बनाए हुए रहिएगा, कोई भी काम करके रखे होंगे और उसको लाना है तो ओपन के मदद से ला सकते हैं, ठीक है। रिसेंट, रिसेंट मतलब जो आप पीछे यूज किए हैं, जैसे मान लीजिए हम पीछे दो तीन मतलब क्या किए हैं, वर्क कर चुके हैं, जैसे एक सोनू के नाम से यूज किए हैं, सेव करके रखे हैं, और एक कंप्यूटर पीएनजी के नाम से, तो जो रिसेंट में जो यूज किए हैं वो सब दिखाता है। उसके बाद सेव, सेव करने के लिए जैसे मान लीजिए आप पूरा वर्क को कर लिए, इसे सेव करना चाहते हैं, जैसे ही उस पर क्लिक कीजिएगा कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आप कहाँ इसको रखना चाहते हैं, हम डेस्कटॉप पे रख देते हैं। उसका नाम क्या रहेगा, कुछ भी रख दीजिए, जैसे गोलू, ठीक है। और इस पे ओके जैसे कीजिएगा तो यहाँ पे जो अनटाइटल लिखा हुआ, अनटाइटल पेंट, वहाँ पे वो नाम लिख करके आ जाएगा। जैसे देखिए सेव कीजिए तो देखिए अभी अनटाइटल लिखा हुआ था, उसके बाद क्या आ गया यहाँ, गोलू, ठीक है। तो इसका यूज समझ में आ गया, सेव का यूज। इसका शॉर्टकट किया होता है कंट्रोल प्लस एस। उसके बाद सेव एज, सेव एज का यूज होता है कि मान लीजिए आप बनाए हैं और आपका भाई जस्ट बैठ गया आपका लैपटॉप पर और वही नाम को छेड़ करके वो अपना नाम से भी बना लिया, दोनों सेम ही है लेकिन सिर्फ नाम अलग है। सेव एज पे क्लिक करेंगे, किस चीज में चाहिए, पीएनजी में चाहिए या जेपीजी में, मान लीजिए हमको जेपीजी में चाहिए। अब उस नाम को हटा करके क्या कर देते हैं, ऋषि, ठीक है। अब कहाँ पे सेव करना चाहते हैं, मान लीजिए हमको डेस्कटॉप पे चाहिए और फिर से सेव कर दिए। अब यहाँ पे गोलू था, अब क्या आ गया, ऋषि। तो वही देखिए प्रोडक्ट तो वही है ना, इमेज तो वही है, सिर्फ नाम चेंज है, तो सेव एज का यूज वो होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, प्रिंट। आप प्रिंट कर सकते हैं, जैसे कंट्रोल पी से भी प्रिंट कर सकते हैं या तो आप ऑप्शन से कर सकते हैं। प्रिंट में प्रिंट कर सकते हैं पेज सेटअप। पेज सेटअप मतलब जब आप प्रिंटर को खोलिएगा, आपका कौन सा प्रिंटर है, तो वहां आप पेज को सेट कर सकते हैं। उसके बाद क्या, प्रिंट प्रीव्यू, किस तरह प्रिंट करके दिखाई देगा आपको, वो यहाँ पे बताता है, ठीक है। उसके बाद है सेंड, आप सेंड कर सकते हैं, जैसे किसी भी ईमेल में चाहिए, जहां पे आपको भेजना है, लेकिन इसमें इंटरनेट कनेक्ट नहीं है, इसलिए हम क्या कर सकते हैं, भेज नहीं सकते हैं।
ठीक है। उसके बाद क्या है, ये तो ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है, सेंड तो ठीक है। सेट या डेस्कटॉप बैकग्राउंड, आप आपका जो डेस्कटॉप है उस पर आप सेव कर सकते हैं। जैसे आप जब अपना लैपटॉप को खोलते हैं या कंप्यूटर को खोलते हैं तो दिखाई देगा जो आपको बैकग्राउंड में रहेगा। तो फिल, फिल मतलब पूरा जो आपका डेस्कटॉप है, मतलब आपका जो डेस्कटॉप है उसमें फुल दिखाई देगा, जो आप इसको यूज कीजिएगा। उसके बाद टाइल, टाइल का यूज होता है छोटे-छोटे टुकड़ों में। जैसे आप अपने घर में टाइल्स बिछाते हैं, टाइल्स, मार्बल टाइल्स, उस तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में हो जाएगा। अगर करके बोलिएगा तो करके दिखा देते हैं। टाइल्स पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए ये छोटे-छोटे टुकड़ों में बट गया कि नहीं। और यदि आप इसको डेस्कटॉप को जो सेट बैकग्राउंड है सेंटर में करना चाहते थे, देखिए ये बीच में हो जाएगा। देखिए अब सिर्फ बीच में हुआ है ना, तो इसका यूज समझ में आ गया। उसके बाद नीचे है इमेज का प्रॉपर्टीज। इमेज के आप प्रॉपर्टीज देख सकते हैं, किसमें पिक्सल में कितना है, और यहाँ पे देखिए कितना केबी का है, कौन सा डेट में किए हैं, कलर में है कि ब्लैक कलर में है, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। इंच में भी चाहिए तो इंच में कर सकते हैं, सेंटीमीटर में करना चाहते हैं सेंटीमीटर में कर सकते हैं, जो आपका इच्छा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट मेरा क्या है, अबाउट पेंट। इस पे क्लिक कीजिएगा तो पेंट के बारे में आपको जानकारी देगा कि एमएस पेंट कौन सा पेंट है, विंडो 11 है, क्या है, इसका क्या फंक्शन है, वो सब दिखाई देगा। तो देखिए एमएस पेंट आपका समाप्त हो गया। तो अगर अच्छा लगा होगा तो आप अपने दोस्तों को पास शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मेरा भी मनोबल बना रहे और आप अपने दोस्तों को फ्री में कंटेंट दे सके, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।